हेलो फ्रेंड्स, VARDHAN ACADEMY में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश जूनियर शिक्षक भर्ती 2021 से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पे बात करेंगे, जो कि करंट अफेयर को लेके है। उससे पहले एक आप लोगों का सवाल है कि परीक्षा अक्टूबर में हो जाएगी कि नहीं, ठीक है। काफ़ी लोगों का है क्या सर ये सत्य है कि परीक्षा आपकी 10 अक्टूबर को होगी, इसके बारे में काफ़ी लोगों ने कमेंट किया है। तो एक बात मैं बता दूँ कि ये 100% ये बात किसी को नहीं पता होती, कितना भी बड़ा चैनल हो किसी को भी एक बात कंफर्म नहीं होती कि परीक्षा की डेट कंफर्म क्या है, जब तक कि ऑफिशियल नोटिस ना आ जाए। लेकिन मैं आपको एक उदाहरण दूँगा, उसके आधार पे आप लोग समझ सकते हैं कि आपकी जो परीक्षा है वो 10 अक्टूबर को ही होगी। क्योंकि देखिए, पिछला जो प्रस्ताव आपका भेजा गया था वो सितंबर का भेजा गया था, ठीक है, मिडिल सितंबर का, ठीक है, सितंबर के बीच का, 15 सितंबर के बाद का, ठीक है। तो उसको शासन ने मंजूरी नहीं दी और ये कह के वापस किया था कि थोड़ा सा डिले और किया जाए, मतलब थोड़ा सा समय और दिया जाए। तो अब जब सितंबर में बिल्कुल मतलब मंजूरी नहीं मिली है, सितंबर के जो प्रस्ताव है उसको मंजूरी नहीं दी गई है, उससे दूसरे प्रस्ताव के लिए कहा गया था, तो अब अक्टूबर का दिया गया है, ठीक है। तो अब जो आपकी परीक्षा होगी वो श्योर आपका ये मान के चलिए, मैं तो अपनी तरफ 99% इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इस गवर्नमेंट में कुछ कंफर्म ही नहीं है कि कौन चीज़ कब हो जाए। तो अक्टूबर से पहले तो आपकी परीक्षा नहीं होगी। और जब अक्टूबर में 10 अक्टूबर के लिए प्रस्ताव भेजा गया तो ये आप लोग 99% मान के चलें कि आपकी जो परीक्षा है वो आपकी 10 अक्टूबर को ही करवा ली जाएगी, ठीक है। इसका जैसे ही ऑफिशियल नोटिस आएगा मैं आप लोगों को बता दूँगा। अब देखिए, बात करते हैं करंट अफेयर के बारे में। करंट अफेयर कहाँ तक पढ़ें? देखिए, अभी तक बातें अलग थी, लेकिन अब जब ये 10 अक्टूबर इतना लंबा खींच दिया है तो अब ये नहीं कहा जा सकता कि आपकी जो परीक्षा है, जो आपका करंट अफेयर है और जो आपकी एग्जाम का जो पेपर है वो पहले ही बन गया होगा। अब ये इसलिए भी नहीं कह सकते क्योंकि पीएनपी सचिव भी बदल गया है, तो ये अब श्योर नहीं कहा जा सकता कि आप लोग सितंबर से लेकर, अ, सितंबर 2020 से लेकर और अप्रैल तक का ही करंट पढ़े। अब आपको लगभग पूरा एक साल कवर करना होगा, क्योंकि अभी कंफर्म नहीं है कि आपकी परीक्षा का एग्जाम बन गया है या फिर दोबारा बनाया जाएगा, कुछ भी नहीं कहा जा सकता। क्योंकि आपका देखिए एनटीपीसी का आपको याद होगा, एनटीपीसी का फॉर्म 2 साल बाद, मतलब फ-, जब फॉर्म भरा गया तो उसके 2 साल बाद पेपर हुआ, तो पुराना ही रख दिया गया था, ठीक है। तो उस बेस पे आपको सितंबर 2020 से लेकर, देखिए सितंबर 2020 से लेकर मार्च तक का अभी तक कहा ही जाता था, ठीक है। अभी तक मैंने जितने भी वीडियो में बताया तो तब माहौल अलग था कि जुलाई में पेपर हो जाएगा, अगस्त में हो जाएगा। तो सितंबर 2020 से लेकर मैंने अभी तक बताया था कि अप्रैल तक का आप लोग पढ़िए, लेकिन अब जब अक्टूबर में पेपर होगा तो अब आप, आप ये मान के चलिए कि आपको सितंबर 2020 से लेकर, ठीक है, सितंबर 2020 से लेकर सितंबर 2021 तक का पूरा एक साल का पढ़ना होगा, ठीक है। क्योंकि ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जो थोड़ा सा निगेटिव इसको ले सकते हैं कि सर आप बहुत ज़्यादा कह रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि 10 नंबर का यहाँ पर कम से कम करंट अफेयर आएगा जो निर्णायक होगा आप लोगों के लिए, ठीक है। एक एक नंबर में बहुत ज़्यादा फाइट होगी क्योंकि सिर्फ 1504 वैकेंसी है, सिर्फ लगाना बहुत जरूरी है। इसलिए आपको पूरा एक साल का कवर करना होगा, चाहे वो आपका शुरुआत का ले लें सितंबर से लेके मार्च तक का या मार्च के बाद का, अप्रैल से सितंबर तक का, ठीक है। तो सितंबर 2020 से स्पष्ट रूप से ये आप समझ लीजिए, सितंबर 2020 से लेकर, ठीक है, और सितंबर 2021 तक का आपको अब तैयार करना पड़ेगा, ठीक है। हालांकि आपके पास समय भी अब दे दिया गया है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, अभी लगभग आपके पास दो महीने से ऊपर है, तो एक साल का ये आपका, आपको ये कवर करना होगा, ठीक। अब जैसे कि देखिए, करंट अफेयर ऐसी चीज़ है, इसके बारे में कंफर्म नहीं किया जा सकता। जैसे मैंने आपको बताया कि जो आपकी, जिन लोगों ने एनटीपीसी दिया है उन लोगों का पुराना भी पूछ दिया गया था, एक डेढ़ साल पुराना ही पूछ दिया गया क्योंकि उनका पेपर पहले सेट कर, कर दिया गया था। लेकिन यहाँ पर अभी हंड्रेड परसेंट तो किसी को भी ये बात नहीं पता है कि करंट अफेयर आपका पुराना आएगा कि नया आएगा, ठीक। बाई चांस आपका पुराना ही, ज़्यादातर चांस यही है कि आपका सितंबर 2020 से लेकर अप्रैल 2021 तक का ही आएगा, ठीक है, ये माना जा रहा है। लेकिन अगर बाई चांस पेपर चेंज कर दिया गया तो आपका ये अप्रैल के बाद का पूछा जाएगा, ठीक। इसलिए आपको पूरा एक साल अब कवर करना पड़ेगा, सितंबर से लेकर और सितंबर 2020 से लेकर सितंबर 2021 तक, ठीक है। अगर फिर भी आपको कुछ लगे कि मैं गलत बोल रहा हूं या कोई बात है, गलत मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूं क्योंकि मैं ये इसलिए कह रहा हूं कि बाई चांस अगर आप लोगों ने पुराना याद किया, अच्छे से तैयारी की और आगे का पूछ दिया गया तो आप लोगों के साथ धोखा हो जाएगा। फिर आप ही लोग कहेंगे कि सर आपने हमें धोखा दे दिया, मतलब आपने ये क्यों कहा था, ठीक है, क्योंकि मेरे ऊपर ब्लेम भी आएगा इस चीज़ का। और अगर मैंने कह दिया कि पुराना नहीं पूछा जाएगा, आगे का ही पूछा जाएगा, तो भी ये हो सकता है कि पुराना पूछ दिया जाए, आगे का ना पूछा जाए, ठीक। तो इसलिए मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग पूरा एक साल का अपना कवर करिए किसी भी तरीके से। सितंबर से लेकर अप्रैल तक का आप लोगों ने उम्मीद है कि नोट्स बनाए होंगे, अपनी तैयारी की होगी, नहीं की है तो उसकी तैयारी करिए। पूरा एक साल का आपको यहाँ पे तैयारी करनी पड़ेगी क्योंकि दस नंबर का लगभग आपका करंट अफेयर आएगा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा और बहुत ज़्यादा इसी में मार्जिन होगा। लोगों का करंट बहुत लोगों का अच्छे से तैयार नहीं होगा और जिसका अच्छे से तैयार होगा वो यहाँ पर बाजी मार लेगा, ठीक है। उम्मीद है आप लोगों को यहाँ पर ये बात क्लियर हो गई होगी कि करंट अफेयर कितना आपको पढ़ना है। मेरी तरफ से तो यही है कि आपको पूरा एक साल का, पिछले साल का सितंबर से लेकर इस साल का पूरा सितंबर तक का आपको कंप्लीट करना होगा, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर फिर भी आपके मन में कोई भी डाउट रह जाता है करंट अफेयर या जूनियर शिक्षक भर्ती से संबंधित, क्योंकि अब परीक्षा तिथि बहुत लंबी खींच दी गई है तो ऐसे में काफ़ी परिस्थितियां चेंज भी हो जाएंगी, ठीक है। तो कोई भी डाउट आपके मन में हो तो आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में पूछें और अपनी तैयारी जरूर करें। अभी गुणांक के बारे में बिल्कुल ना सोचें, कम है फिर भी आपके पास बहुत समय है, अच्छे से तैयारी करें। उम्मीद है कि आप लोग अच्छे से तैयारी करेंगे तो अच्छा सा परिणाम भी आपको मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।